नमस्कार, चलिए आपकी पाम का एनालिसिस करते हैं, क्या कुछ आपकी पाम बताती है और आपकी कुंडली को भी मैं एक बार नज़र डाल लेती हूँ। देखिए आपकी कुंडली मेष लगन की है और कन्या राशि है आपकी। अच्छा, गुरु आपका सेवन्थ हाउस में बैठा हुआ है। देखिए गुरु जब भी अकेले बैठे ना जिस हाउस में, तो उस हाउस का नाश करता है। तो यहाँ पे है ये प्रॉब्लम। आपके अगर कुंडली में देखा जाए तो सिर्फ एक्टिव ग्रह जो है ना, सिर्फ गुरु था। एक्टिव ग्रह गुरु होने से और यहाँ पे अकेला, देखिए गुरु जब भी कहीं पे बैठते हैं ना तो उस भाव का नाश करते हैं, तो इस वजह से आपका दाम्पत्य जीवन भी प्रॉब्लम में आया है। अब आपकी दशा कौन सी चल रही है? आपकी एक तो राहु की महादशा चल रही है। देखिए राहु की महादशा चल रही है, राहु की महादशा आपकी 2014 से ही चल रही है, तो 14 से ही प्रॉब्लम शुरू है, जो कि 32 तक चलेगी, 2032 तक चलेगी आपकी। उसके अंदर अच्छे ग्रहों की दशा महादशा आएगी तो फिर स्थितियां थोड़ी ठीक रहेगी। चलिए आपकी पाम पे आते हैं। कुंडली तो ठीक नहीं दिख रही है, पाम पे देखते हैं। देखिए सबसे पहले आपके सवाल को मैं लेती हूँ। आपने पूछा है कि बहुत आपने प्रॉब्लम को फेस किया है, आगे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा कि नहीं, आगे आपकी स्थिति कैसी रहेगी, आपका यही क्वेश्चन है ओवरऑल। तो पूरे पाम का एनालिसिस करते हैं और सारे सवाल का जवाब आपको मिल जाएगी। देखिए सबसे पहले आपकी हथेली अगर देखा जाए तो स्क्वायरी शेप में है और हथेली बड़ी है। जब भी हथेली स्क्वायरी शेप और बड़ी हो तो अच्छी होती है, हथेली स्क्वायरी हो तो ऐसे जातक बहुत ही कड़ी मेहनत करने वाले होते हैं। और आप देखेंगे अपनी हथेली को, देखिए आपकी हथेली में तीनों जोन डेवलप है, है ना, लेकिन आपका फिजिकली एरिया, ये एरिया और ये एरिया ज़्यादा डेवलप है। तो जब भी हथेली में ये नीचे की एरिया डेवलप होती है तो फिजिकली ये लोग स्ट्रांग होते हैं और मेंटली भी वर्क करते हैं, लेकिन फिजिकली स्ट्रांग ज़्यादा होते हैं, माइंड के मुकाबले शारीरिक रूप से ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। उसके बाद देखिए आप सेटिंग इस प्रकार से जब फिंगर की सेटिंग देखेंगे तो ये लो सेटिंग है ना, ये लो सेटिंग है और उसके बाद फिर अप है, अप है बिल्कुल, तो अप अप सेटिंग अच्छा होता है। हाँ, आपने ज़रूर अपने लाइफ में बहुत प्रॉब्लम देखा है, बिल्कुल देखा है, क्योंकि ये सेटिंग जितना लो होता है उतना लाइफ में लोग को स्ट्रगल होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। उसके बाद देखिए आप इस तरह से देखेंगे तो हथेली पे ये जो है ना, ये लाइन, ये लाइनें आपको अपने रिश्तेदारों के साथ बिल्कुल नहीं बनने देता। दुश्मनों की अच्छी खासी संख्या होती है लाइफ में, तो दुश्मन भी आपके होंगे। उसके बाद गैपिंग, ये देखिए फिंगर के बीच में यदि गैपिंग आ जाए तो इसका मतलब ये होता है आपको इंडिपेंडेंट नेचर का होता है, प्लस खर्चीले स्वभाव का होता है। ऐसे जातक को एक्सपेंसिव चीज़ें पसंद आती है, एक्सपेंसिव होते हैं। थ्री फिंगर एक तरफ, एक फिंगर बिल्कुल अलग है, जिसका मतलब होता है कि आप अपने घर में, अपने कुल में, अपने खानदान में बिल्कुल हटके काम करेंगे, जो काम कोई नहीं किया हो वो काम करेंगे पॉजिटिव वे में, यानी कि उनका नेम फेम अच्छा करेंगे। तो इसका मतलब ये हो गया। उसके बाद अगर फिंगर देखें तो पाम के कंपैरिजन फिंगर छोटी हैं। जब भी पाम के कंपैरिजन, देखिए पाम के कंपैरिजन आपकी फिंगर छोटी हो जाए, इसका मतलब होता है कि आप किसी के भी दबाव में, किसी के भी अंदर काम नहीं कर सकते हो और जो भी करोगे अपने मन से करोगे। आपके अंदर में कुछ लोग काम करते हैं, 10 करे, 15 करे, 2 करे, 4 करे, लेकिन आपके अंडर में लोग काम करते हैं, ना कि आप किसी के अंडर में काम कर सकते हो और क्विक निर्णय लेने वाले। और इस निर्णय के कारण कभी-कभी आपको पछतावा भी होता है, तो क्विक निर्णय लेते हैं, क्विक डिसीजन लेते हैं। लीजिए डिसीजन, बहुत अच्छी बात है, बट थोड़ा टाइम देके, थोड़ा तर्क वितर्क करके। तर्क वितर्क तो हालांकि आप करते हैं क्योंकि ये पूर्व आपका बड़ा है, प्लस बीच का एरिया भी अच्छा है, तो तर्क वितर्क लॉजिक के साथ कोई काम करते हैं, अच्छी बात है। अब देखिए गुरु की फिंगर, गुरु की फिंगर की लेंथ छोटी है थोड़ी सी, है ना, सूर्य की फिंगर से। तो जब भी गुरु की फिंगर की लेंथ थोड़ी छोटी हो जाए सूर्य की फिंगर से, तो दाम्पत्य सुख में कमी आता है, संतान के सुख में प्रॉब्लम आते हैं। देखिए संतान के सुख में कमी करने का मतलब ऐसा नहीं कि आपको संतान नहीं होगा, ऐसे ज़्यादा कोई संतान होते भी है तो पढ़ाई के लिए, जॉब के मैटर में, मतलब किसी ना किसी वजह से अपने घर से, आपके पास से दूर रहते हैं, ये रीजन होता है। प्लस लीडरशिप क्वालिटी आप में अच्छी रहेगी, है ना, बहुत अच्छी रहती होगी लीडरशिप क्वालिटी, डिसीजन अच्छा लेते होंगे, आध्यात्मिक होंगे। उसके बाद हल्का सा मुड़ा हुआ है आपके शनि के फिंगर की तरफ, तो ये भी आपको बताता है अच्छे आध्यात्मिकता को। तो ओवरऑल गुरु आपका अच्छा है। हाँ, कुंडली में है तो सिर्फ आपके दाम्पत्य जीवन को वो खराब करेगा, वरना देखिए गुरु की दृष्टि अमृत दृष्टि बोली जाती है, लेकिन हाँ गुरु ही एक्टिव है। देखिए इनकी पांचवी दृष्टि, गुरु की पांचवी दृष्टि होती है और सातवीं होती है और नमी होती है, है ना। तो एक दो तीन चार पाँच, पांचवी दृष्टि लाभ भाव पे, तो पैसे की तो कमी होगी नहीं कभी। सातवीं दृष्टि आपके शरीर पे पड़ रहा है, तो पर्सनालिटी काफ़ी स्ट्रांग होगा। और देखिए, और नौवीं दृष्टि देखिए यहाँ पे आपके पराक्रम पे, तो पराक्रम, भाई बहन, ये सब का सुख बहुत अच्छा रहेगा। तो गुरु की जो दृष्टि के वजह से आपके सारे पैसे वगैरह की किसी की चिंता नहीं, कोई टेंशन नहीं रहेगी, बहुत अच्छा रहेगा सब कुछ, ठीक है। और गुरु की फिंगर भी आपकी अच्छी है। अब देखिए आपकी, हाँ भले शत्रु राशि में गुरु बैठा हुआ है आपका। अब देखिए शनि, शनि की फिंगर देखिए तो शनि की फिंगर अच्छी है आपकी, डिसिप्लिन में रहने वाले होते हैं, न्यायिक स्वभाव के होते हैं ऐसे जातक, डिसिप्लिन में रहते हैं। ऑकल्ट साइंस में इंटरेस्ट होता है, जैसे गुप्त विद्याएं जितने भी होती हैं उन सभी चीज़ों में अच्छी खासी इंटरेस्ट होता है। अकेला रहना पसंद करते हैं या फिर किसी ना किसी वजह से अकेले हो ही जाते हैं ऐसे जातक। सूर्य की फिंगर बहुत अच्छी है आपकी, सूर्य की फिंगर जब अच्छी हो तो क्रिएटिव टैलेंट बहुत अच्छा होगा। गवर्नमेंट से हमेशा सहायता मिलता है, गवर्नमेंट जॉब में हो या फिर गवर्नमेंट से किसी ना किसी वजह से घर में पैसे आना, इन सभी चीज़ों को दिखाता है। और मान सम्मान स्वाभिमान के साथ रहेंगे। बुध की फिंगर की लेंथ थोड़ी छोटी है, जिस वजह से कहा जा सकता है कि आप हर एक चीज़ हर को नहीं बताते हो, बहुत सारे राज जो है ना अपने अंदर में छुपा के रखने वाले होते हैं ऐसे जातक। बस आप वही चीज़ बताते हो जिसकी ज़रूरत हो। एक होता है कि ना अपना सारा कुछ बता दिया, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। आपका कम्युनिकेशन अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, मार्केटिंग स्किल अच्छा है। बुध से जो देखते हैं मार्केटिंग स्किल, कम्युनिकेशन स्किल, आपका कन्विंसिंग स्किल, सारे स्किल अच्छे हैं, बट बहुत सी बातें खुल के आप नहीं बोल सकते हो। बहुत जगह ऐसी बातें होती, लोग आपको गलत समझ लेते हैं, आप होते नहीं हो, लेकिन अपने आप को आप प्रूव नहीं कर पाते हो, है ना। ये फिंगर अगर छोटी थोड़ी हो जाए तो इसका मतलब यही होता है। अब देखिए थंब आपका काफ़ी छोटा है, थंब छोटा होने की वजह से ये कह सकते हैं कि आप टू दी पॉइंट बात करना पसंद करते हैं और बहुत जल्दी बहुत पे विश्वास कर लेना, बहुत जल्दी किसी पे विश्वास करना। बुद्धा आइज तो है बट खुला हुआ है तो पैसे आएंगे निकल जाएंगे, हाँ लेकिन पैसे आएंगे ज़बरदस्त आपको। देखिए इस तरह से लाइनें हैं तो पैसे आने की कोई कमी नहीं होगी आपकी। पहला पोरवा से आपका दूसरा पोरवा बड़ा है। देखिए जब पहला पोरवा से दूसरा पोरवा बड़ा होता है तो कहने का मतलब ये हो गया कि विल पावर आप में थोड़ा कम है। लॉजिक तो बहुत कुछ लगाते हैं, हर चीज़ में लॉजिक, बिना एविडेंस बिना लॉजिक का आपको विश्वास भी नहीं होता है, लेकिन आप विल पावर स्ट्रांग नहीं है, जिस वजह से उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं आप, ठीक है। अगर मैरिज लाइफ देखा जाए तो मैरिज लाइफ उतनी भी बुरी नहीं है आपकी। हाँ एक में प्रॉब्लम हुआ तो ज़रूरी नहीं है दूसरे में भी प्रॉब्लम। और मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ, अगर आपने लव मैरिज किया है तो वो तो आपको ऐसे भी सक्सेस नहीं होने वाला था, ठीक है। तो लव मैरिज आप मत करना, अगर मम्मी पापा के पसंद से करते हो, दूसरी शादी का योग भी आपके हथेली में प्लस कुंडली में है, तो इस वजह से आप तो वो शादी आपकी अच्छी चलेगी। अब देखिए आपकी माउंट को देखते हैं। और हाँ ये नोट्स देखिए, नोट्स भी आपका क्लियर उभरा हुआ नहीं है, तो स्पष्ट कोई चीज़ को नहीं कहना है ना, बहुत चीज़ों को आप चाह के भी स्पष्ट नहीं हो पाते हो। अब देखिए गुरु का माउंट अच्छा है, गुरु के माउंट पे इस तरह से रिंग ऑफ सोलोमन बन रही है, है ना। तो ये जो है ना आपकी इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग करता है। जैसे देखिए बुद्धा आइज आपकी बन रही है, बस हल्की सी खुली हुई, जिस वजह से ये भी आपका इंट्यूशन सिक्स सेंस एक्टिव होता है, ऐसे जातक का इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग करता है और ये भी इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग करता है, तो इंट्यूशन पावर आपका काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा। और देखिए आपके शनि के माउंट से लाइन इस तरह से आ रही है, जिसका मतलब होता है कि अच्छे ससुराल होना, रिच फैमिली में शादी होना, है ना, पैसे की कोई कमी नहीं होना। और यहाँ पे उभार है, ये लीडरशिप क्वालिटी बताता है, बहुत अच्छे लीडरशिप क्वालिटी होते हैं ऐसे जातक में। ये लाइन, ये लाइन आपको बैंक बैलेंस देगा, ऐसे जातक के पास अच्छे खासे बैंक बैलेंस होते हैं। उसके बाद देखिए शनि के माउंट पे तीन तरह के लाइनें हैं और बहुत क्लियर आपका शनि का माउंट है, बहुत सुंदर है। तो जिस वजह से कह सकते हैं कि आपका तीन तरीके से सोर्स ऑफ इनकम को जनरेट करता है ये लाइन, तीन तरीके से सोर्स ऑफ इनकम होते हैं। हाँ ये लाइन ऊपर थोड़ी जा रही है, ये निगेटिव है, ये आपके अंदर निगेटिव थॉट्स देते हैं, निगेटिव विचार देते हैं, है ना। तो इसको थोड़ा पॉजिटिव कीजिए, इसका रेमेडी सबसे बड़ी है पॉजिटिव रहे। और यहाँ पे देखिए ये, ये जो उभार है, इसका मतलब होता है कि आप जो है ना अपना काम कीजिए, अपना काम में ही सक्सेस मिलेगा, अदरवाइज किसी भी काम में आपको सक्सेस नहीं मिलेगा। अगर किसी के अंडर काम करते हैं, अगर गवर्नमेंट जॉब हो तो दी बेस्ट है। और आपके हाथ को देख के तो लग रहा है कि या तो आपके हस्बैंड गवर्नमेंट में होंगे पिता, या आप गवर्नमेंट जॉब का प्रबल योग है आपके हाथ में, बहुत ज़्यादा प्रबल योग है। देखिए सबसे पहली बात तो ये देखिए यहाँ पे ये काइट का साइन आपके हाथ में है, ये देखिए इस प्रकार से ये काइट का साइन हो। काइट का साइन आपके सूर्य माउंट पे होना अपने आप में बहुत बड़ी बातें होती है। एक तो सिंगल लाइन का फल मिलेगा, एकदम से गवर्नमेंट जॉब, गवर्नमेंट सेवा, रिस्पेक्टिव लाइफ, है ना। दूसरा ये डायमंड का साइन, स्क्वायर का साइन, ये आपको हर जगह से रिस्पेक्ट दिलाएगा, नेम फेम देगा, इंटरनेशनल मल्टीनेशनल नेम फेम, आप जिस तरह के कार्य करते हो उसमें आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस दिलाएगा। उसके बाद आपका देखिए नेम फेम वाली लाइनें भी बहुत सुंदर है, ये भी है।
उसके बाद यहाँ पे आपको देखिए इस प्रकार से साइन भी बन रही है, अभी फुल बनी नहीं है। ये स्वास्तिक का साइन भी अगर इस तरह से देखा जाए तो ये है, बट यहाँ पे नहीं है। तो किसी भी कार्यों में विघ्न बाधा नहीं आएगी आपकी, बहुत सुंदर हथेली। हाँ, लेकिन देखिए प्रॉब्लम कहाँ है, देखिए क्रॉस, ये जो क्रॉस है ये आपके पिता को बदनामी कराता है, पिता के साथ संबंध खराब कराता है, है ना। ये जो है ना, ये आप कुछ नहीं भी करोगे तो बड़े-बड़े एलिगेशन लगाएगा, बहुत बड़े-बड़े पोस्ट छिन जाना, एलिगेशन लगना, ये करता है क्रॉस। बहुत प्लस साइन है। आप अपने मेहनत से बहुत ऊपर पहुंच गए हैं, आप बहुत अच्छे विधायक बन गए हो, बहुत अच्छे एमपी एमएलए बन गए हो, बहुत बड़े नौकरी ले लिए हो, अधिकारी पोस्ट पे हो गए हो, लेकिन ये क्रॉस क्या करेगा, किसी ना किसी एलिगेशन लगा के उस पोस्ट को छीन देगा। तो प्रॉब्लम यहाँ पे दिख रहा है देखिए। तो आप इसकी रेमेडीज कीजिए। इसकी रेमेडीज करने के लिए आप अगर कुंडली के अनुसार भी अगर देख सकते हैं तो आप बिल्कुल मानिक के पहन सकते हो, आप मानिक के पहन लो। इसका सूर्य को स्ट्रॉन्ग करने वाला रत्न, पिता का रिस्पेक्ट करना है आपको, सूर्य को जल देना, आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना है, ये तो करना ही करना है आपको, तभी जाके ये सूर्य अपना बैड इफेक्ट देना बंद करेगा। उसके बाद देखिए आपका बुध, बुध बहुत सुंदर है, इस पे मल्टीपल लाइनें हैं तो हीलिंग क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। प्लस यहाँ पे देखिए इस तरह से फेस का साइन है, ये स्किल देता है पैसे कमाने की। आपके हथेली में पैसे की कोई कमी नहीं है, लेकिन आपके मान सम्मान को बहुत ज़्यादा ठेस पहुँचता है, ठीक है। बाहरी मंगल आपका अच्छा है, बाहरी मंगल में कोई दिक्कत नहीं, मेंटली स्ट्रांग हो आप, फिजिकली भी स्ट्रांग है। देखिए चंद्र पर से लाइनें आ रही हैं इस प्रकार से, तो चंद्र तो अच्छा ऑब्वियसली है, बहुत अच्छा है, बाहरी लोगों का बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, फॉरेन वगैरह से पैसे का अगर व्यापार करते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का करते हैं, शेयर मार्केट वगैरह में करते हैं, जो कि फॉरनर शेयर हो तो वो काम करते हैं, तो ऐसे शेयरों में आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। बहुत ही अच्छा आपका चंद्र है, चंद्र की कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए यहाँ पे केतु अच्छा है तो मंगल का बल, गुरु का ज्ञान अच्छा है। शुक्र अगर देखा जाए तो शुक्र में कोई कमी नहीं है। हाँ, चिंताएं की रेखाएं हैं तो चिंता होगी। शुक्र अच्छा है, लग्जरियस लाइनें हैं तो लग्जरियस लाइफ की कोई कमी नहीं होती है। और सबसे प्लस पॉइंट देखिए ये लाइनें हैं, ये मंगल रेखा बोलते हैं, गार्डन एंजल लाइनें बोलते हैं। देखिए 28 के राउंड आपके लाइफ में कोई आया, उसके धीरे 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 उससे आपकी दूरी होती चली गई है ना। लेकिन ये लाइन आपको हर बैड इफेक्ट से, आपके बहुत बड़े बड़े दुर्घटनाएं से ये लाइन आपको सेफ रखता है। तो ये लाइन गार्डन एंजल लाइन, जो कि बहुत अच्छी बात है। शुक्र आपका अच्छा होने से क्या होता है, देखिए शुक्र जब भी अच्छा होता है तो दाम्पत्य जीवन अच्छा होता है। आपका गुरु बैठा हुआ सेवन्थ हाउस में तो प्रॉब्लम हुई है, ठीक है, लेकिन आपका अगर सेकंड मैरिज आप करते हो तो अच्छी रहेगी। आपका शुक्र आपका बहुत अच्छा है, हथेली को देखा जाए तो। शुक्र अच्छा होने से लग्जरियस लाइफ जिएंगे, सौंदर्यता के प्रति रुझान रहेगा, खुद भी आप बहुत अट्रैक्टिव होंगे, सुंदर होंगे और आप अगर बिजनेस वगैरह भी अगर करना चाहते हो तो ऐसे तो आपका सन इतना स्ट्रांग है कि कोई भी बिजनेस करोगे आपको सफलता ज़रूर मिलेगा, लेकिन बहुत सोच समझ के किसी पे विश्वास करना, आप हर किसी पे विश्वास कर लेते हो, इस वजह से प्रॉब्लम शुरू होती है। और आपके लाइफ पार्टनर भी काफ़ी अट्रैक्टिव, सुंदर, सपोर्टिव होंगे। अगर आप कोई व्यापार भी करना चाहते हो तो सौंदर्यता से जुड़ी हुई, फैशन डिजाइनिंग से जुड़ी हुई, जो भी जितने भी चकाचौंध, भोग विलास की चीज़ें होती हैं उनका आप बिजनेस कर सकते हो। उसके बाद अगर राहु माउंट देखें तो राहु माउंट भी ठीक है, निगेटिव नहीं है, अच्छा है। अब देखिए आपकी Heart Line, देखिए Heart Line आपका कितना सुंदर है, एकदम से शनि और गुरु के बीच से निकला हुआ है। कहने का मतलब आपके अंदर शनि का स्वास्थ्य और गुरु का आदर्श है और बहुत सुंदर है। और यहाँ पे द्वीप का साइन है। देखिए ये एज हो गया आपको थर्टी से लेके फोर्टी तक, है ना, यहाँ आपको इमोशनली प्रॉब्लम रहेगा। उसके बाद फिर बहुत सुंदर है आपकी Heart Line, उसके बाद कहीं कोई दिक्कत नहीं रहेगा। हाँ, आप ओल्ड एज में आफ्टर सिक्सटी आपको फिर हार्ट वगैरह डिजीज वगैरह होने की संभावनाएं हैं, लेकिन बहुत सुंदर Heart Line है। तो ये Heart Line आपको बस जो भी चालीस साल के बाद जो है ना आपकी स्थिति अच्छी आएगी, उसके बाद इमोशनली कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद देखिए आपकी माइंड लाइन, देखिए माइंड लाइन आपकी यहाँ से हट के निकली हुई है ना, यहाँ से बिल्कुल इस तरह से। तो स्वतंत्र विचार के तो आप हैं ही, किसी के अंदर में बिल्कुल भी काम नहीं करते, प्लस महत्वाकांक्षी भी हैं, बिल्कुल साहसी हैं, निडर हैं, डर भय नाम की चीज़ नहीं है आप में। और देखिए यहाँ पे ट्रायंगल भी है, तो ये अच्छी बात है। और ये देखिए यहाँ पे इस तरह से ये ये है ना स्ट्रांग मंगल को इंडिकेट करता है। और देखिए यहाँ पे उसके बाद यहाँ से लाइनें चंद्र के माउंट से जा रही है इस प्रकार से। देखिए ये जो है ना हल्की लाइनें पड़ी हुई है और सेम एज है आपका, तो तीस से चालीस और तीस से चालीस माइंड लाइन, माइंड और हार्ट से दोनों से आप थोड़ा प्रॉब्लम में रहेंगे, लेकिन उसके बाद फिर आप स्ट्रांग रहेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पे भी एक सुंदर सा फिश का साइन बन रहा है, तो सडन धन लाभ, सडन नेम फेम का योग है। यहाँ पे एक लीफ का साइन बन रहा है, ये भी आपको सडन धन लाभ देगा। और राहु पे त्रिशूल का साइन बन रहा है ना, ये देखिए त्रिशूल का साइन। तो ये सब शिव जी का कृपा है, अच्छा है सब, कुछ दिक्कत नहीं है। हाँ, जो प्रॉब्लम अगर चालीस के हो गए हो आप तो चालीस तक जो भी प्रॉब्लम है उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आप मेडिटेशन कीजिए, महामृत्युंजय का जाप वगैरह करते रहिए। और देखिए एक चीज़ मैं हमेशा बोलती हूँ, कोई भी लाइन हथेली में रहे तो अच्छी रहे, बट टेढ़ी मेढ़ी वो दिक्कत करती है। देखिए यहाँ पे लक लाइन कैसी है, हल्की जिग जैग की स्थिति में है ना, तो ये लक लाइन अच्छी नहीं बोली जाती है, थोड़ा दिक्कत करेगी। देखिए क्या होता है ना, रास्ता जब उभर खाबड़ होता है तो एक्सीडेंट होने का डर ज़्यादा रहता है, या तो रास्ता ना हो तो ठीक है, हो तो अच्छी रास्ता हो ना, तो रिस्क लेंगे लाइफ में, लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम आती रहेगी। तो ये लक लाइन अच्छी नहीं बोलेगी। हाँ, यहाँ से आपकी लक लाइन अच्छी चली है, ठीक है, यहाँ से देखिए यहाँ से लक लाइन अच्छी चली है और ये यहाँ से चली है, ये भी भाग्योदय हो गई है। देखिए यहाँ माइंड लाइन से भी, अब भले आपकी प्रॉब्लम अभी चल रही हो, लेकिन आने वाले टाइम में थर्टी थ्री के बाद प्रॉब्लम धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाएगी और फिर एक एज के बाद कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी। और देखिए ये जो रेखाएं हैं ना, ये मंगल से आपकी जा रही है कट कट के, है ना, ये सूर्य पे। तो ऐसे जातक अक्सर प्रशासनिक सेवा में होते हैं। आप क्या हो मुझे नहीं पता, बट ऐसे जातक प्रशासनिक सेवा में होते हैं, जिसमें कि आपको अथॉरिटी भी मिलता है एक तरह से, और एक तरह से पावर भी और पैसा भी और साहसी भी, मतलब लाइक इस तरह से कॉम्बिनेशन होता है सबका। उसके बाद देखिए ये जो है ना, ये भी आपको जनता के सपोर्ट देता है, बाहरी लोगों का सपोर्ट देता है, अपोजिट जेंडर का सपोर्ट लाइफ में हमेशा मिलेगा। और ये फॉरेन वगैरह से भी पैसा देता है ये लाइन, तो ये अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। उसके बाद देखिए Life Line, आपकी Life Line में प्रॉब्लम क्या है, देखिए यहाँ तक ये हो गया एज फोर्टी थ्री तक आपको लाइफ में स्ट्रगल रहेंगे। पूछिए क्यों, क्योंकि देखिए यहाँ पे राहु रेखा बहुत गंदे तरीके से काट रखा है। तो राहु रेखा जब भी काटता है आपकी Life Line को, तो ये बस डिस्टर्बेंस देगा। प्लस यहाँ पे रेखाएं चौली भी हो रखी है, तो ये भी डिस्टर्बेंस देता है लाइफ में, मतलब शारीरिक रूप से भी परेशान करेगा आपको, और मानसिक रूप से भी और आर्थिक रूप से। फोर्टी थ्री के बाद आपकी जो शारीरिक रूप से जो प्रॉब्लम्स खत्म होना शुरू हो जाएगी। उसके बाद देखिए ऑफ सूट निकला हुआ है तो प्रोग्रेस करना शुरू करेंगे। उसके बाद देखिए इधर से ये है सारे, ये बुध पे जा रहे हैं ना, राहु माउंट से, तो सडन धन लाभ वगैरह के होने के योग भी हैं। बट अभी आप कुछ मत आजमाना, क्योंकि ऑलरेडी आपका टाइम अभी सही नहीं चल रहा है। एक तो राहु का चल रहा है, दो हज़ार बत्तीस के बाद आप कोई भी काम करना तो आपके लिए सही रहेगा। देखिए सूर्य भी यहाँ पे प्रॉब्लम है ना। अच्छा सूर्य के साथ राहु तो बैठा हुआ है, तो यहाँ से भी तो पितृदोष है, यहाँ से भी तो ग्रहण योग है, यहाँ से भी पिता के नेम फेम को खराब करना इस चीज़ को दिखा रहा है। शुक्र के साथ मंगल, मतलब सब अंगारक योग, तो सारा ये राहु तो बैठ के सारा कांड यहीं पे कर रहा है ना, तो प्रॉब्लम तो यहाँ भी है। लेकिन राहु वहाँ पे एट्थ हाउस में राहु फल भी अच्छा देता है, सडन धन लाभ देता है। कोई अनएक्सपेक्टेशन जो कि आपको पता भी नहीं होगा कितने बड़े मुझे कोई अचीवमेंट होगा, ऐसी चीज़ें देता है राहु वहाँ पे। तो नेम फेम भी बहुत बड़े लेवल का आपको मिलेगा। और देखिए ये शनि पे जा रहे हैं, ये लक का तो साथ भाग्योदय हो चुका है, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, ये आपको यहाँ सूर्य का मेन सूर्य की रेमेडीज आपको करनी है। अगर मानिक के हो सकता है तो मानिक के पहन लीजिए, और राहु की रेमेडीज करनी है, बस दो ग्रह की करनी है, है ना। और आपको लड़ाई झगड़े इन सभी से बच के रहना है, मारपीट केस मुकदमा इन सभी से बच के रहना है। तो I think मैंने आपके हथेली का पूरा विश्लेषण कर दिया। इसके बाद कोई लाइन्स, कुछ रेखाएं, कुछ चिन्ह रह गई हैं तो आप मेरे से पूछ सकते हो। नमस्कार।